नेक्स्ट आपका आता है इसमें nature of change of conducting material, ठीक है, कि हम कंडक्टिंग मटेरियल का नेचर ही आपका क्या कर दें, चेंज कर दें, ठीक है, तब आपका क्या होगा। तो उससे पहले जरा हम इसमें देख लेते हैं कि किस किस एलिमेंट की क्या क्या रजिस्टिविटी होती है, उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे आपका रेजिस्टेंस। तो देखो, अगर हम बात करें भाई आपकी सिल्वर की, ठीक है, सिल्वर की जो रिप्रेजेंटेशन होती है इसको हम केमिस्ट्री में रिप्रेजेंट करते हैं ए और जी से, अर्जेंटेनियम बोलते हैं इसको। तो यहां से ये आपका क्या हो गया, सिल्वर आपका हो जाएगा। और सिल्वर का जो आपका होता है रजिस्टिविटी, यहां पे हम लिखेंगे भाई आपकी क्या, रजिस्टिविटी, और यहां पे हम लिखेंगे एलिमेंट का नाम, ठीक है, कि कौन कौन से आपके एलिमेंट हैं। तो पहले हम इसमें देखते हैं आपका किसके बारे में, मेटल्स के बारे में, फिर आपका हम आएंगे अलोइस के बारे में, और फिर आपके कुछ देखेंगे सेमीकंडक्टर्स, और फिर आपका देखेंगे इंसुलेटर कि इनकी रजिस्टिविटी क्या-क्या होती है। तो सिल्वर के बारे में अगर हम देखें तो सिल्वर की आपकी होती है one point six zero into ten is to power minus eight ohm metre, ये आपकी फिक्स होती है, यानी कि स्पेसिफिक रेजिस्टेंस आपका क्या होता है सिल्वर का फिक्स होता है, और वो क्या होता है आपका, इतना आपका होगा। अब इसके बाद में आपका आता है कॉपर। कॉपर को रिप्रेजेंट करते हैं सीयू से, ठीक है, केमिस्ट्री के अंदर सीयू से आपका रिप्रेजेंट करते हैं शॉर्ट फॉर्म में, और इसको हम लिखते हैं one point six three sorry six nine into ten raise to power minus eight ohm metre. ये आपकी किसकी होगी, कॉपर की हो जाएगी। फिर आपका आता है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम की आपकी क्या हो जाएगी, इसको रिप्रेजेंट करेंगे पहले ए एल से, इसकी आपकी होती है two point six three into ten is to power minus eight ohm metre. फिर इसके बाद में आपका आता है टंगस्टन। टंगस्टन इसको रिप्रेजेंट करते हैं आपका डब्ल्यू से, वोल्फ्राम आपका बोलते हैं इसको, और यहां से इसको, इसकी जो आपकी रजिस्टिविटी होती है वो आपकी होती है five point two zero into ten is to power minus eight ohm metre. इसके बाद में आपका आता है निकल, ठीक है, ये सारे के सारे वो हैं जो आपके यूज होते हैं। तो निकल को रिप्रेजेंट करते हैं शॉर्ट फॉर्म में एनआई से, और ये आपका इसकी जो रजिस्टिविटी होती है वो आपकी होती है six point eight four into ten is to power minus eight ohm metre, ठीक है, ये आपकी किसकी हो गई, निकल की आपकी रजिस्टिविटी हो गई। फिर आपका आता है आयरन, और आयरन को रिप्रेजेंट करते हैं किससे, एफ ई से, ठीक है, और इसकी जो होती है वो आपकी होती है ten into ten is to power minus eight ohm metre. ये आपके कुछ एलिमेंट हैं जिनकी आपकी रेजिस्टिविटी होती है। अब हम इसमें देखते हैं कुछ अलोइस के बारे में, ठीक है, ये तो आपके हो गए क्या, मेटल्स, ठीक है, कि भाई मेटल्स की आपकी इतनी रेजिस्टिविटी होती है। अब जरा हम देखते हैं इसमें अलॉयज के बारे में, यहां देख लेते हैं आपका अलॉयज का। तो अलॉयज की जो आपकी रेजिस्टिविटी होती है, अलॉयज आपके मोस्टली जो यूज होने वाले हैं वो आपके दो या तीन आपके अलॉय होते हैं जो रेगुलर आपके यूज किए जाते हैं। वैसे तो आपके अलॉय बहुत सारे हैं जो आपने केमिस्ट्री में पढ़े भी होंगे लास्ट क्लासेस में। तो यहाँ पे अलॉयज के बारे में हम देखें तो अलॉयज आपका क्या होता है, देखो एक आपका होता है, अ, मैंगनीन, ठीक है, मैंगनीन आपका क्या है, मैग्नीज, निकल और आयरन का आपका अलॉय होता है। यानी कि इन तीनों को मिला के आपका क्या बनाया जाता है, एक एलिमेंट बनाया जाता है जिसको हम बोलते हैं मैंगनीन। इसकी जो आपकी रेजिस्टिविटी होती है ये आपकी होती है 44 into ten is to power minus eight ohm metre. ये आपकी रेजिस्टिविटी होती है किसकी, मैंगनीन की। इसके बाद में आपका आता है कॉन्स्टेंटन, ठीक है, कॉन्स्टेंटन, कॉन्स्टेंटन आपका क्या है, कॉपर, निकल और जिंक का आपका एक अलॉय होता है। इसकी जो रेजिस्टिविटी होती है 49 into ten is power minus eight ohm metre. ये आपकी रेजिस्टिविटी होती है किसकी, कॉन्स्टेंटन की। अब इसके बाद में हम इसमें देखेंगे किसका, नाइक्रोम का, क्योंकि नाइक्रोम हीटर्स, हीटिंग एलिमेंट की तरह काम होता है, तो ये इसकी रेजिस्टिविटी इनसे ज्यादा रहती है, लगभग डबल होती है आपकी। ये आपका नाइक्रोम किसका होता है, नाइक्रोम, निकल, क्रोमियम, मैग्नीज और आयरन का आपका अलॉय होता है। अब यहां पे इसकी जो रेजिस्टिविटी होती है वो आपकी होती है one one zero into ten is power minus eight ohm metre. ये आपकी रेजिस्टिविटी होती है किसकी, नाइक्रोम की, ठीक है। तो इसका मतलब अलॉयज की जो रेजिस्टिविटी होती है वो आपकी मेटल से ज्यादा होती है, ठीक है। यानी कि इनका जो रेजिस्टेंस होता है, जैसे अगर हम माने भाई आपने क्या किया, एक आ, आ, मीटर स्क्वायर का आपने आ, सर्कुलर आपका एक रोड ले ली, ठीक है, आयरन रोड आपका ली, और एक आपने क्या लिया, एक नाइक्रोम के लिए जिसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, एक मीटर स्क्वायर है, और लेंथ भी दोनों की कितनी है, एक मीटर होगी। तो बताइए कितना रेजिस्टेंस होगा। तो रेजिस्टेंस देखो कैसे निकालेंगे भाई, आयरन का जो रेजिस्टेंस होगा वो तो आपका इसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि दोनों एक एक है, एरिया भी एक मीटर स्क्वायर है और लेंथ भी आपकी कितनी है, एक ही मीटर है आपकी। तो इसका मतलब जो रेजिस्टेंस आपका आएगा वो इसकी रेजिस्टिविटी के बराबर हो जाएगा। तो रेजिस्टिविटी आयरन की कितनी होगी, इतनी आपकी रेजिस्टिविटी होगी। अब जरा हम नाइक्रोम की बात करें तो नाइक्रोम क्या होता है, 110 into ten power minus eight आपका रेजिस्टेंस देगा। तो यानी कि आपका इसका मतलब हम क्या समझे यहां से कि नाइक्रोम का रेजिस्टेंस आयरन से क्या होता है, ज्यादा होता है, या फिर हम बोले भाई आपकी अलॉयज का रेजिस्टेंस मेटल से ज्यादा रहेगा, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं आपका किसके केस में, सेमीकंडक्टर्स के केस में।
सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर एक बीच की लेयर होती है, बीच की कड़ी होती है, जो इंसुलेटर और कंडक्टर दोनों को क्या करती है, सेपरेट करती है। सेमीकंडक्टर ऐसे होते हैं जो आपके परफेक्ट जीरो डिग्री सेल्सियस पे एक परफेक्ट इंसुलेटर की तरह काम करते हैं। जीरो डिग्री सेल्सियस पे इंसुलेटर की तरह, जैसे ही आपका टेम्परेचर बढ़ना शुरू होगा, ये हम आगे देखेंगे, ये तो अभी हम देख रहे हैं सिर्फ आपका किसके बारे में, नेचर के बारे में। तो जैसे ही आपका सेमीकंडक्टर के अंदर टेम्परेचर बढ़ेगा, उनकी रेजिस्टिव, उनका रेजिस्टेंस क्या होना शुरू हो जाता है, कम होना शुरू हो जाता है और वो कंडक्टर बनना शुरू कर देते हैं, यानी कंडक्टिंग पाथ उनका बनना शुरू हो जाता है। ये होता है आपका सेमीकंडक्टर के केस में। और अगर हम देखें आपका जीरो डिग्री सेल्सियस पे, तो वो किसकी तरह काम करता है, आपके एक इंसुलेटर की तरह, इसीलिए इसको बोलते हैं सेमीकंडक्टर। और इसके अंदर मोस्टली आपके जो यूज होने वाले हैं, जैसे अगर हम बोलते हैं भाई आपका ट्रांजिस्टर, जो एम्पलीफायर आपका सिग्नल में, एम्पलीफायर में आपका यूज होता है, और आपका डायोड हो गया, आपका रेक्टिफायर हो गए, इस टाइप के आपके होते हैं, शायद आपने ना सुने हो, या फिर आपने आ, आप लैब में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि भाई आपके डायोड भी कोई चीज होती है, कोई ट्रांजिस्टर भी होता है, इस टाइप के आपके जो एलिमेंट होते हैं वो आपके सेमीकंडक्टर से ही बनते हैं, ठीक है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है सेमीकंडक्टर। तो सेमीकंडक्टर के अंदर मोस्टली जो यूज होने वाले हैं वो दो ही आपके यूज होते हैं, ठीक है। एक आपका होता है सिलिकॉन और दूसरा आपका होता है जर्मेनियम, ठीक है। सिलिकॉन और जर्मे जर्मेनियम, ठीक है, ये आपके दोनों यूज होते हैं। तो सिलिकॉन, इसकी आपकी रेजिस्टिविटी होती है 2300 ओम मीटर, इसकी कितनी होती है, 2300 ओम मीटर आपकी होती है, यानी कि इनके कंपैरिजन में बहुत ही ज्यादा होती है। जर्मेनियम की अगर हम बात करें तो जर्मेनियम की होती है 0.6 ओम मीटर, यानी कि जर्मेनियम की सिलिकॉन के कंपैरिजन में कम होती है। इसका रीजन क्या होता है ये हम केमिस्ट्री में जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है। बस इतना सा जान लीजिए, सिलिकॉन का साइज कम होता है और जर्मेनियम का जो साइज होता है वो आपका ज्यादा होता है, इस वजह से इसकी रेजिस्टेंस कम होता है, इसका रेजिस्टिविटी आपकी ज्यादा होती है। ये हमने देखा सेमीकंडक्टर के केस में। अब अगर हम मान लीजिए इंसुलेटर के बारे में बात करें तो इंसुलेटर के अंदर जैसे आपका ग्लास आता है, ग्लास की जो रेजिस्टिविटी होती है वो आपकी बहुत ही ज्यादा होती है, दस की पावर बारह टू दस की पावर चौदह ओम मीटर, इस रेंज तक आपकी हो सकती है। दस की पावर दस तक आप मान लीजिए, टेन इज टू पावर टेन से टेन इज टू पावर फोर्टीन, यानी कि बहुत ही ज्यादा रेजिस्टिविटी है। तो ये यहां पे आपका क्लियर हुआ आपको शायद कि आ, कैसे कैसे आपके एलिमेंट चेंज करने पे, यानी कि अगर आपने मटेरियल ही चेंज कर दिया है तो कैसे आपकी रेजिस्टिविटी या फिर हम बोले रेजिस्टेंस आपका क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये हमने देखा किसमें, nature of change of conducting material. अगर आपने कंडक्टिंग मटेरियल ही चेंज कर दिया तब आपका क्या इफेक्ट होगा, ये हमने देखा यहां से। अब हम नेक्स्ट आपका देखते हैं कि टेम्परेचर चेंज का क्या इफेक्ट होता है।
तो दोस्तों यहाँ से हमने देखा कि अगर हम मटेरियल ही चेंज कर दें तो क्या चेंज हो जाता है आपका? रजिस्टिविटी, क्योंकि हर एलिमेंट की अलग-अलग क्या होती है? रजिस्टिविटी होती है, और उसी की वजह से आपका रेजिस्टेंस क्या हो जाता है? चेंज हो जाता है। ठीक है, यानी कि हम कहें रजिस्टिविटी आपकी क्या होती है? रजिस्टिविटी आपका एक स्पेसिफिक रेजिस्टेंस है किसी भी एलिमेंट का। ठीक है, आप ऐसा समझिए इसको कि मान लीजिए आपके पास में ये कंडक्टिंग मटेरियल है, इसकी कुछ रजिस्टिविटी है। जैसे मान लीजिए भाई इसकी रजिस्टिविटी मैंने डिफाइन कर दी 10 की पावर 10 है। हम मान लेते हैं एग्जांपल के लिए कि इसकी रजिस्टिविटी कितनी है, ten raise to power ten इसकी रजिस्टिविटी ओम मीटर्स में है। ठीक है, अब ये तो आपकी रजिस्टिविटी फिक्स हो गई। रेजिस्टेंस कैसे आपका देखेंगे, R it is equal to, भाई ये तो आपकी फिक्स है दस रेज टू पावर दस, ये कांस्टेंट है आपकी, इनटू अगर मान लीजिए एक मीटर का है और एक मीटर स्क्वायर इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, या फिर आपका कुछ और भी हम कर सकते हैं, तो यहां से रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, दस की पावर दस ओम हो जाएगा। अगर हम यहां पे इसको बढ़ा देते हैं, अगर ये भी आपने डबल कर दिया और ये आपने यहां पे चार गुना कर दिया, मतलब चार मीटर स्क्वायर इसका एरिया हो गया, लेंथ आपकी दो मीटर हो गई, तो यहां से आपके रेजिस्टिविटी क्या हो जाएगी, डिवाइडेड बाई टू आ जाएगा यहां पे, क्योंकि one divided by two divided by four है, इसका मतलब आपका क्या है, वन डिवाइडेड बाई टू है, तो डिवाइडेड बाई आपका टू आ जाएगा, यानी कि आपके रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। ठीक है, तो रेजिस्टेंस चेंज हो सकता है आपका, लेकिन रेजिस्टिविटी आपकी क्या होती है, कांस्टेंट होती है किसी भी मटेरियल की, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस आपका बोलेंगे। तो ये हुआ आपका nature of change of conducting material में। अब देखते हैं आपका effect of change in temperature, temperature change का क्या इफेक्ट पड़ता है। ठीक है, तो अब जरा हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो ये हमने अभी इससे पहले आपका क्या देखा, मेटल्स के बारे में पढ़ा, इससे पहले हमने अलोइस के बारे में पढ़ा, इंसुलेटर के बारे में पढ़ा और सेमीकंडक्टर के बारे में पढ़ा। तो टेम्परेचर का चेंज का क्या इफेक्ट आता है, देखो इफ टेम्परेचर इंक्रीजेस, अगर टेम्परेचर बढ़ेगा, इंक्रीज का साइन ऐसे लिखेंगे हम, इंक्रीज का मतलब अप हो गया आपका, अगर टेम्परेचर आपका बढ़ गया तो मेटल्स, मेटल का जो रेजिस्टेंस है ये आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, मेटल का रेजिस्टेंस बढ़ेगा, अलोइज का रेजिस्टेंस, अलोइज का रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। और अगर हम बात करें किसकी, सेमीकंडक्टर्स की, तो यहां पे रेजिस्टेंस आपका क्या हो जाता है, सेमीकंडक्टर रेजिस्टेंस डिक्रीज, इसमें उल्टा हो जाता है आपका। अगर हम टेम्परेचर को आपका घटाएंगे, if temperature increases, oh sorry decreases, increase तो आपने ऊपर लिया, डिक्रीज, डिक्रीज का नीचे की तरफ डिक्रीजेस, ठीक है, और यहां से मेटल्स का जो रेजिस्टेंस है, मेटल रेजिस्टेंस क्या होगा यहां पे, कम हो जाएगा, मेटल का रेजिस्टेंस कम होता जाता है। यानी कि अगर हम किसी भी मेटल को जीरो डिग्री सेल्सियस पर रख दें या बर्फ में उसको ले जाएं, ठीक है, तो इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, उसका रेजिस्टेंस कम होना शुरू हो जाता है, ठीक है। अब यहां से if temperature decrease metal resistance decreases, ठीक है। अगर आप और अलॉयज के बारे में अगर हम बात करें तो अलॉयज का रेजिस्टेंस भी आपका क्या होता है, कुछ हद तक डिक्रीज होना शुरू हो जाता है। लेकिन सेमीकंडक्टर्स का जो रेजिस्टेंस होता है वो आपका क्या होना शुरू हो जाएगा, सेमीकंडक्टर रेजिस्टेंस इंक्रीजेस, ठीक है। ये हमने, ये आपका होता है किसमें, टेम्परेचर के बारे में। अब जरा हम इसमें और समझ लेते हैं। अगर मान लीजिए कोई भी पैरामीटर टेम्परेचर इंक्रीज होने पे इंक्रीज हो रहा है तो इसको बोलते हैं पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट, ठीक है। अगर आपका कोई भी कोई भी पैरामीटर, इफ पैरामीटर, ठीक है, इफ पैरामीटर जैसे टेम्परेचर, प्रेशर, इनके ऊपर अगर आपका कोई इफेक्ट आ रहा है, आ, आ, इनके चेंज होने की वजह से पैरामीटर जैसे रेजिस्टेंस, करंट, वोल्टेज आपका, आ, और हम आपका हायर क्लासेस में आता है इंडक्टेंस, कैपेसिटेंस, तो ये सारी की सारी चीजें आपकी क्या करती हैं, वेरी करती हैं, किसकी वजह से, टेम्परेचर चेंज होने की वजह से। इफ पैरामीटर इंक्रीजेस, ठीक है, with increase in temperature, with increase in temperature, ठीक है, तब आपका क्या होगा यहां पे, it is called, it is called positive temperature coefficient, ठीक है। अगर आपका टेम्परेचर की वजह से कोई भी पैरामीटर बढ़ता है तो उसका होता है positive temperature coefficient. If parameter, अगर आपका पैरामीटर क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, जैसे यहां पे रेजिस्टेंस आपका क्या हो गया है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस डिक्रीज हो गया। If parameter decrease with increase in temperature, ठीक है, इसको हम बोलते हैं it is called, it is called negative temperature coefficient. इसको आपका बोलेंगे क्या भाई, नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट है। तो ये सेम आपका वैलिड होता है दूसरे केस में भी कि if parameter decrease with decrease in temperature it is called positive temperature coefficient, यानी कि टेम्परेचर घट रहा है तो घटे और बढ़ रहा है तो बढ़े, तो इसका मतलब वो आपका होता है पॉजिटिव, और अगर इसमें उल्टा हो जाता है तो इसका मतलब उसको बोलते हैं हम नेगेटिव। तो ये आपका सेमीकंडक्टर का क्या होता है, नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट, ठीक है। और मेटल्स और अलॉयज के बारे में अगर हम बात करें तो इनका क्या होगा, आपका पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट आपका हो जाएगा। यहां से हमने सीखा ये। अब हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपका डिस्कस करेंगे कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को।